अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है simple index number chain base method. Simple index number में को हमने chain base method के साथ सॉल्व करना है। तो ये उन्होंने हमें सवाल दिया हुआ है, ये मैंने एक एग्जांपल ली हुई है। From the following data compute chain base index number of 2001 to 2007 taking 2001 as the base year. ठीक है, तो ये हमें उन्होंने डाटा दिया हुआ है इस तरह से। ये ईयर्स हैं 2001 से लेकर 2007 तक और ये इनकी प्राइस है। तो लिंक रिलेटिव का फार्मूला क्या होता है? लिंक रिलेटिव का फार्मूला होता है link relative is equal to होता है पी वन, पी वन कह लें या पी एन का कह लें, divide by P naught multiply hundred. P N क्या होता है, पी वन क्या होता है? पी वन होता है करंट प्राइस। ठीक है, ये जो प्राइस होती है ना, जैसे कि यहाँ पर है टू थाउजेंड, ये टू है, और ये, ये जो टू थाउजेंड वन है ये है हमारा बेस, बेस ईयर, और ये जो टू थाउजेंड टू है ये है हमारा करंट ईयर जो हमारा चल रहा होगा। ठीक है, ये गुजरा हुआ जो साल होगा वो बेस ईयर होगा, और जो साल चल रहा होगा उसे कहते हैं करंट ईयर। ठीक है, तो इसका फार्मूला यहाँ पर हम पुट करेंगे, लिंक रिलेटिव निकालेंगे सबसे पहले। करंट, करंट प्राइस है हमारे पास एट डिवाइडेड बाय एट। ठीक है, करंट प्राइस क्योंकि प्रीवियस तो हमारे पास है कोई नहीं, इसीलिए हमने यही लेंगे फर्स्ट वैल्यू को मल्टीप्लाई हंड्रेड, तो हमारे पास यहाँ पर आएगा हंड्रेड। नेक्स्ट इसी तरह current price nine divided by previous price eight, यहाँ पर प्रीवियस प्राइस लेंगे मल्टीप्लाई हंड्रेड, तो ये हमारे पास आ गया एक सौ बारह इशारिया पाँच। उसके बाद इसी तरह current price ten divided by previous price, इस तरह से nine multiply hundred is equal to हमारे पास आ गया वन हंड्रेड, सॉरी वन एक सौ ग्यारह इशारिया ग्यारह। इसी तरह current year divided by previous year multiply hundred, तो ये हमारे पास आ गया हंड्रेड परसेंट। इसी तरह current year divided by previous year ten multiply hundred, तो ये नाइन्टी परसेंट। उसके बाद करंट ईयर ग्यारह divided by previous year nine multiply hundred, ये हमारे पास आ गया one twenty two point twenty two. उसके बाद <clears throat> current year ten divided by previous year eleven multiply hundred, तो ये हमारे पास आ गया नाइन्टी पॉइंट नाइन्टी वन। इसी तरह इस लिंक रिलेटिव की मदद से हम निकालेंगे chain indices. Chain indices कैसे आते हैं, इसका हंड्रेड का हंड्रेड परसेंट, उसके बाद हमने लिखना है इस वैल्यू को हंड्रेड मल्टीप्लाई इसकी ये वाली वैल्यू इसके साथ एक सौ बारह इशारिया पाँच मल्टीप्लाई और डिवाइडेड बाय करेंगे हंड्रेड, तो ये हमारे पास आ गया एक सौ बारह इशारिया पाँच। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट इसी तरह इसको एक सौ बारह इशारिया पाँच को मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ इसके साथ एक सौ ग्यारह इशारिया ग्यारह डिवाइडेड बाय हंड्रेड, तो ये हमारे पास आ गया एक सौ पच्चीस। नेक्स्ट है हमारे पास इस अमाउंट को one hundred multiply one twenty five divided by hundred. जी, इस तरह से आपने chain indices को कंप्लीट करना है। इसकी इस वैल्यू के साथ लिंक रिलेटिव वैल्यू के साथ प्रीवियस वैल्यू को मल्टीप्लाई करना और डिवाइड बाय करना है हंड्रेड। इस तरह से आपने सारे इस chain indices को कंप्लीट करना है। सिंपल बस आपने इसमें यही करना है।